नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के अधिकारी अब जोहार के साथ करेंगे अभिवादन। cm Hemant. Jharkhand प्रशासनिक सेवा संघ की वार्षिक आम सभा में शिरकत करते हुए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य के सभी पदाधिकारियों से जोहार के साथ अभिवादन करने की अपील की है। उन्होंने कहा है कि ऐसा कहने से आप सभी पदाधिकारियों को लोगों से जुड़ने में मदद मिलेगी। साथ ही उन्होंने लोगों को सरकार की विभिन्न योजनाओं से जोड़ने की बात भी कही। कहा कि अधिक से अधिक लोगों को सरकारी योजनाओं से जोड़ने में आपकी सहभागिता बहुत जरूरी है। बता दें, Ranchi कॉलेज परिसर स्थित आर्यभट्ट सभागार में आयोजित आम सभा में शिरकत करते हुए मुख्यमंत्री श्री सोरेन ने कहा है कि जब तक प्रशासनिक व्यवस्था मजबूत नहीं होगी तब तक कोई राज्य आगे नहीं बढ़ सकता। किसी भी राज्य को आगे बढ़ाने में तथा गांव-गांव, शहर-शहर में लोगों को योजनाओं से जोड़ने में राज्य सेवा कर्मियों की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। उन्होंने कहा है कि आप सभी अपना कार्य करें, आपकी मांगों पर सरकार काम कर रही है। आठ दिसंबर से गढ़वा में खतियानी जोहार यात्रा। Jharkhand के cm Hemant सोरेन आठ दिसंबर को खतियानी जोहार यात्रा का शुभारंभ करेंगे। इसकी शुरुआत गढ़वा से होगी। इसे लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई है। गढ़वा में Jharkhand मुक्ति मोर्चा जिला कमेटी की बैठक मंत्री मिथिलेश ठाकुर के आवास पर जिला अध्यक्ष तनवीर आलम खान की अध्यक्षता में की गई। इसमें आठ दिसंबर को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की खतियानी जोहार यात्रा की तैयारी को लेकर चर्चा की गई। बता दें, Jharkhand मुक्ति मोर्चा की बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि झंडा, पोस्टर, बैनर के जरिए प्रचार प्रसार कर गढ़वा जिले के आम जनता को इसकी जानकारी दी जाएगी, ताकि Jharkhand मुक्ति मोर्चा की नीति की जानकारी लोगों को मिल सके और इससे प्रभावित होकर वे पार्टी का दामन थामे। जनवरी 2023 से Jharkhand के पैंसठ लाख गरीब परिवारों को मिलेगा चना का दाल। Jharkhand की हेमंत सोरेन सरकार की बजट घोषणा के नौ माह बाद गरीब परिवारों को जनवरी से दाल मिलेगी। इस योजना से राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम और राज्य खाद्य सुरक्षा अधिनियम से जुड़े पैंसठ लाख से अधिक गरीब परिवार लाभान्वित होंगे। खाद्य आपूर्ति विभाग ने दाल खरीद को लेकर प्रक्रिया शुरू कर दी है। दिसंबर माह में प्रक्रिया पूरी करने के बाद दाल का आवंटन किया जाएगा। निविदा खोलने की तिथि 26 दिसंबर निर्धारित की गई है। इसके बाद कार्यादेश का आवंटन होगा। बता दें, Jharkhand के पैंसठ लाख गरीब परिवारों को जनवरी से दाल मिलेगी। सरकार की ओर से चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 में योजना से जुड़े परिवारों को अनुदानित दर पर एक किलोग्राम दाल प्रति माह उपलब्ध कराने की घोषणा की गई थी। इसको लेकर चार सौ नब्बे करोड़ रुपए के व्यय का प्रस्ताव है। Jharkhand में पहली बार महिला बनी प्रशासनिक सेवा संघ की अध्यक्ष। Jharkhand के 22 साल के इतिहास में पहली बार एक महिला प्रशासनिक सेवा संघ के अध्यक्ष चुनी गई है। इनका नाम रंजीता हेम्ब्रम है। रविवार को राजधानी Ranchi के मोराबादी स्थित Ranchi कॉलेज के आर्यभट्ट सभागार में Jharkhand प्रशासनिक सेवा संघ की आम सभा सह निर्वाचन प्रक्रिया में सर्वसम्मति से रंजीता को अध्यक्ष चुन लिया गया।
अध्यक्ष चुने जाने के बाद रंजीता हेम्ब्रम ने कहा है कि वह संघ को सशक्त बनाएगी और राज्य प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों को दूसरे राज्यों के समकक्ष सुविधा और सम्मान दिलाने का प्रयास करेगी। इस पद के लिए दो लोगों ने नामांकन दाखिल किया था। रंजीता हेम्ब्रम के अलावा सरायकेला खरसावां के डीडीसी प्रवीण गगराई ने भी इस पद के लिए नॉमिनेशन किया था। सरायकेला में लगा मेगा हेल्थ कैंप, जनजातीय मरीजों का बनेगा डेटाबेस। केंद्र सरकार के जनजातीय कार्य मंत्रालय की ओर से सरायकेला खरसावां के काशी साहू कॉलेज मैदान में अबुआ बुगिन होड़मो हमारा बेहतर स्वास्थ्य के तहत मेगा हेल्थ कैंप लगा। टाटा स्टील फाउंडेशन के सहयोग से आयोजित इस शिविर में पहुँचे हजारों लोगों के स्वास्थ्य की जांच कर निःशुल्क उपचार किया गया। मेगा हेल्थ कैंप का उद्घाटन जनजातीय मामलों के केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, Jharkhand के आदिवासी कल्याण व परिवहन मंत्री चंपई सोरेन व जमशेदपुर के सांसद विद्युत वरण महतो ने संयुक्त रूप से किया। बता दें, मौके पर केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि वर्तमान समय में हमें स्वास्थ्य के प्रति जागरूक व सजग होना होगा। सुदूरवर्ती क्षेत्र के लोगों को बेहतर स्वास्थ्य के साथ साथ अच्छी शिक्षा उपलब्ध कराना मंत्रालय की प्राथमिकताओं में है। पलामू में हिरन का शिकार, सिर जंगल में छोड़ा। Jharkhand के पलामू में रजडेरवा जंगल में शिकारियों के एक हिरन का शिकार करने का मामला सामने आया है। शिकारियों ने बेहद निर्मम ढंग से कत्ल करने के बाद हिरन की लाश को मौके पर ही हटाकर दो हिस्सों में बांट दिया। इसके बाद हिरन के सिर को जंगल में ही छोड़ दिया और धड़ लेकर चले गए। जानकारी के अनुसार हिरन के शिकार की खबर के बाद से वन महकमा सुस्त दिख रहा है। वन विभाग के अधिकारियों ने शिकारियों को पकड़ने के बजाय हिरन के सिर की बरामदगी को अपनी सफलता बताया है। दरअसल पलामू जिले के पाटन प्रखंड के रजडेरवा जंगल में शुक्रवार की सुबह शिकारी घुसे थे। शिकारियों ने एक हिरन का शिकार किया है। विकास की बात करती है भाजपा, अन्नपूर्णा देवी। प्रसिद्ध तीर्थ स्थल Jharkhand धाम में भारतीय जनता पार्टी जमुआ विधानसभा के चारों मंडल की बैठक हुई। इसमें Jharkhand धाम, हीरोडीह, नौडीहा व जमुआ मंडल को शामिल किया गया था। बैठक के बाद Jharkhand धाम मंदिर के समीप विवाह भवन में सम्मेलन का आयोजन किया गया। अध्यक्षता Jharkhand धाम मंडल अध्यक्ष दशरथ वर्मा ने की। मुख्य अतिथि केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी व जमुआ विधायक केदार हाजरा थे। इस दौरान कार्यकर्ताओं के समक्ष संगठन को मजबूती प्रदान करने, भ्रष्टाचार पर लगाम कसने, क्षेत्र का विकास जैसे ज्वलंत मुद्दों को रखा गया। कहा गया है कि कार्यकर्ता इस बार भी चट्टानी एकता का परिचय देते हुए पार्टी के हित में एक लंबी लकीर खींचने का काम करें। केंद्रीय शिक्षा मंत्री अन्नपूर्णा देवी ने कहा है कि भाजपा का एक ही उद्देश्य है कि हर क्षेत्र का सर्वांगीण विकास हो।
झामुमो प्रवक्ता लतरातू डैम पहुंचे। Jharkhand मुक्ति मोर्चा केंद्रीय महासचिव सह प्रवक्ता सुप्रियो भट्टाचार्य रविवार को कर्रा प्रखंड स्थित लतरातू डैम पहुंचे। झामुमो जिला अध्यक्ष जुबेर अहमद के नेतृत्व में इनका स्वागत किया गया। इस दौरान जिला अध्यक्ष ने केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य को लतरातू डैम को पर्यटक स्थल के रूप में विकसित करने की बात कही है। मौके पर जिला उपाध्यक्ष मगन मनजीत तिड्डू, केंद्रीय सदस्य मकसूद अंसारी, सुशील पहान, किसान मोर्चा जिला अध्यक्ष Hemant तोपनो, मीडिया प्रभारी राहुल किसरी, प्रखंड अध्यक्ष शेख फिरोज एवं पंचायत अध्यक्ष महेंद्र टाना भगत उपस्थित थे। पेंटिंग प्रतियोगिता में प्रतिभागियों ने दिखाई रंग बिरंगी दुनिया। Jharkhand कला उत्सव के तहत रविवार को फास्ट कलाकार संस्था ने मेगा पेंटिंग प्रतियोगिता कराई। मेगा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स होटवार में हुई प्रतियोगिता में सूबे से दस हजार से अधिक प्रतिभागियों ने भाग लिया। इसमें किसी ने रंग बिरंगी दुनिया सजाई तो किसी ने गांव की आबो हवा का दृश्य दिखाया। खेल मनोरंजन जैसे विषयों को भी प्रदर्शित किया गया। पहली से तीसरी कक्षा के लिए एनीथिंग लाइक you विषय पर प्रतियोगिता हुई। चौथी से छठी तक के बच्चों ने गांव का जीवन, सातवीं से नौवीं तक के विद्यार्थियों के लिए पसंदीदा खेल विषय और दसवीं से बारहवीं के विद्यार्थियों को बाजार का दृश्य दिखाया गया था। निजी स्कूलों के शिक्षकों को मिले सम्मान। Doctor Oraon private school and children welfare association की ओर से राज्य स्तरीय शिक्षक सम्मान समारोह का आयोजन रविवार को Ranchi विश्वविद्यालय के दीक्षांत मंडप में किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव थे। उन्होंने कहा है कि शिक्षा के विकास में निजी स्कूलों की बड़ी भूमिका है। निजी स्कूलों को भी सरकार के स्तर पर सम्मान मिलना चाहिए। उन्होंने कहा है कि इस संबंध में मैंने राज्य के शिक्षा मंत्री से बात की है। कहा है कि आप सिर्फ सरकारी स्कूलों के शिक्षा मंत्री नहीं हैं, इसलिए निजी स्कूलों के शिक्षकों के हितों का भी ध्यान रखा जाए। सत्र 2022-24 के लिए बीएड काउंसलिंग अब ऑनलाइन होगी। सत्र 2022-24 में राज्य के सरकारी और प्राइवेट बीएड कॉलेजों में एडमिशन के लिए अब ऑनलाइन काउंसलिंग की जाएगी। 5 दिसंबर से प्रस्तावित ऑफलाइन काउंसलिंग को Ranchi विश्वविद्यालय Ranchi ने स्थगित कर दिया है। ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए नया सॉफ्टवेयर तैयार होते ही काउंसलिंग की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। जल्द ही तिथि की घोषणा की जाएगी। बताते चले कि उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग की ओर से बीएड कॉलेज में एडमिशन के लिए काउंसलिंग व सीट अलॉटमेंट की प्रक्रिया की जिम्मेदारी इस बार फिर से Ranchi विश्वविद्यालय Ranchi को दी गई है। पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे शिक्षक नियुक्ति में फंसा ईडब्ल्यूएस का पेच। Jharkhand के प्रारंभिक स्कूलों में पच्चीस हज़ार नौ सौ छियानवे शिक्षकों की नियुक्ति में ईडब्ल्यूएस के आरक्षण का पेच फंस गया है। वर्तमान में Jharkhand में राज्य स्तर के पदों पर ही आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के आरक्षण की व्यवस्था है। शिक्षकों की नियुक्ति जिला स्तरीय पदों पर होनी है। ऐसे में नियुक्ति का विज्ञापन निकला तो आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के अभ्यर्थी उससे वंचित हो सकते हैं। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने कार्मिक विभाग से आरक्षण रोस्टर पर मार्गदर्शन मांगा है।
लालू यादव का सोमवार को होगा किडनी ट्रांसप्लांट। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव का सोमवार को सिंगापुर में किडनी ट्रांसप्लांट ऑपरेशन होना है। इससे पहले Ranchi के मेडिकल चौक स्थित दुर्गा मंदिर में हवन किया गया और लालू प्रसाद यादव के जल्द स्वस्थ होने की प्रार्थना की गई। बता दें, राष्ट्रीय जनता दल के अध्यक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद का सोमवार को सिंगापुर के अस्पताल में किडनी ट्रांसप्लांट होने वाला है। लालू प्रसाद और उनको किडनी डोनेट करने वाले उनकी बेटी रोहिणी आचार्य स्वस्थ रहे और जल्द ही ठीक हो, इसके लिए Ranchi के मेडिकल चौक स्थित दुर्गा मंदिर में हवन किया गया। Jharkhand राष्ट्रीय जनता दल और युवा राजद के नेताओं ने दुर्गा मंदिर में लालू प्रसाद की तस्वीर को सामने रखकर हवन किया। लोबिन हेम्ब्रम के हर बयान पर पार्टी नेतृत्व की नज़र। Jharkhand मुक्ति मोर्चा के विधायक लोबिन हेम्ब्रम अक्सर अपनी ही पार्टी की सरकार को लेकर मुखर रहने के कारण चर्चा में बने रहते हैं। कई बार यह भी लगता है, क्या बोरियो विधायक लोबिन हेम्ब्रम के लिए अपने सुप्रीम नेताओं की सलाह और संदेह कोई मायने नहीं रखता? क्या उन्हें किसी अनुशासनात्मक कार्रवाई का डर नहीं है? लेकिन इसको लेकर जेएमएम नेता विनोद पांडे ने कहा है कि उन पर और उनके बयान पर पार्टी की पैनी नज़र है। सरकार के खिलाफ बागी रहने वाले विधायक लोबिन हेम्ब्रम को लेकर वर्तमान में यह सवाल इसलिए फिर से उठने लगे हैं क्योंकि लोबिन हेम्ब्रम ने संथाल में खुलेआम सरकार को कल्याण विभाग के अंतर्गत चलने वाले हॉस्टलों की स्थिति में सुधार का समयबद्ध अल्टीमेटम दिया है। ये बातें उन्होंने पब्लिकली कही है। पार्टी नेता विनोद पांडे ने कहा है कि लोबिन हेम्ब्रम के बयान से पार्टी के कार्यकारी अध्यक्ष और केंद्रीय अध्यक्ष वाकिफ हैं। बीआईटी मेसरा में 1532 छात्रों को मिली degree. Birla institute of technology का बत्तीसवां दीक्षांत समारोह मनाया गया, जहां यूजी, पीजी और पीएचडी के 1532 स्टूडेंट को डिग्री दी गई। इसमें सत्रह अठारह से बाईस में शामिल यूजी, पीजी और पीएचडी कोर्स के कुल 1532 विद्यार्थियों के बीच डिग्री बांटी गई। साथ ही 10 स्टूडेंट को गोल्ड मेडल दिए गए। मौके पर राज्यपाल सह कुलाधिपति रमेश बैस ने कहा है कि आप सभी युवा व ऊर्जावान विद्यार्थियों के बीच सम्मिलित होकर अत्यंत प्रसन्नता है। सभी उपाधि ग्रहण करने वाले विद्यार्थियों, उनके अभिभावक और मार्गदर्शन कराने वाले शिक्षकों को भी बधाई देता हूँ। उन्होंने स्टूडेंट से कहा है कि आप अपने जीवन में हमेशा कुछ न कुछ सीखने की लालसा रखें। हमेशा कुछ न कुछ सीखने वाला व्यक्ति ही इस नए दौर की चुनौतियों का सामना करने में सक्षम होगा। धन्यवाद।